हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज हम जानेंगे कि यहाँ पर आप अपने Laptop में अपना जो पासवर्ड है चेंज कैसे कर सकते हैं, क्या तरीका है, आइए जानते हैं। तो इसके लिए आइए चलते हैं Laptop की स्क्रीन पर। यहाँ पे हम Laptop के स्क्रीन पे आपको अच्छे से करके बताने वाले हैं।
तो यहाँ पर हम Laptop की स्क्रीन पर आ चुके हैं। यहाँ पे अगर आपके पास विंडोज़ सेवन हो, विंडो टेन या विंडो इलेवन, सेम ही तरीका रहेगा। विंडो बटन में जाइए, कंट्रोल पैनल को ओपन करिए। यहाँ कंट्रोल पैनल मिल जाएगा आपको, इस पर क्लिक करना है। यहाँ पे आपको मिलेगा यूज़र अकाउंट, इस पेज को फुल स्क्रीन कर लीजिएगा। यूज़र अकाउंट पे क्लिक करें, यूज़र अकाउंट पे फिर से क्लिक करें ऊपर, और यहाँ पे आपको मिलेगा एक ऑप्शन मैनेज अनदर अकाउंट। मैं थोड़ा सा जूम करता हूँ, देखते होता है कि नहीं। तो यहाँ पे ये सेटिंग जूम नहीं होती है, इतनी रहती है। तो इस पर क्लिक करें। यहाँ पे आपको मिलेगा एडमिन या आपका नाम, इस पर क्लिक करें। चेंज दी पासवर्ड पे क्लिक करें। यहाँ पे डालिए ऊपर अपना अभी का पासवर्ड, जिस पासवर्ड से आप Laptop अभी इस्तेमाल करते हैं, यहाँ पे मैं डाल देता हूँ। फिर आपको डालना है दूसरे वाले ऑप्शन में न्यू पासवर्ड, यानी नया पासवर्ड डाल दीजिए जो आप लगाना चाहते हैं, तो मैं डाल देता हूँ। दोबारा डाल दीजिए नया वाला पासवर्ड और एक हिंट यहाँ पे डाल दीजिए। मैं यहाँ पे डाल देता हूँ एम नेम यानी my name, और चेंज पासवर्ड पर हम क्लिक करते हैं, थोड़ा सा वेट करते हैं और हमारा पासवर्ड यहाँ पे चेंज हो चुका है। तो ऐसे आप इसको इस्तेमाल करें।
और वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं किसी और नई वीडियो में।